अगर आप एक ट्रेडर हैं और जानना चाहते हैं कमोडिटी मार्केट में कहाँ पर बाइंग करना चाहिए और कहाँ पर सेलिंग करना चाहिए, तो ये वीडियो आपके लिए है। गुड इवनिंग फ्रेंड, मैं अनिल आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Technical Trading में बहुत स्वागत करता हूँ। आज शनिवार है, टाइम हो रहा है रात के साढ़े सात बजे और पिछले वीडियो में हमने बोला था कि सिल्वर माइक्रो तिरसठ हज़ार तक जाएगी और ठीक बिल्कुल ऐसा ही हो गया। सिल्वर माइक्रो जिसका करंट प्राइस अभी इकसठ हज़ार एक सौ सत्तर रुपये चल रहा है, जिसका पिछले एक साल का हाई जो है तिहत्तर हज़ार जीरो सत्तावन का है और लो जो है बावन हज़ार सात सौ तक जा चुका है। आइए देखते हैं सिल्वर माइक्रो में आने वाले ट्रेडिंग सेशन में क्या करना चाहिए। इसका एक डिटेल एनालिसिस करते हैं। मंथली टाइम फ्रेम में क्या सपोर्ट रहेगा, क्या रेजिस्टेंस रहेगा, साथ ही वीकली टाइम फ्रेम में कहाँ पे एंट्री होगी, कहाँ पे एग्जिट होगा और डेली टाइम फ्रेम में भी उसका एक आउटलुक लेने की कोशिश करेंगे। और जो बाय करना चाहते हैं, जो सेल करना चाहते हैं, उनके लिए कौन सा एंट्री एंट्री पॉइंट होगा, कौन सा एग्जिट पॉइंट होगा, क्या स्टॉप लॉस रहना चाहिए, इसके ऊपर भी एक नज़र डालते हैं और एक फंडामेंटल व्यू के ऊपर भी नज़र डालेंगे। Technical analysis शुरू करते हैं। आइए देखते हैं फंडामेंटल की बात की जाए तो डॉलर इंडेक्स में करेक्शन हो रहा है, चाइना, ताइवान और रशिया में जो वार का टेंशन चल रहा है, इंडिया में जो दिवाली का फेस्टिवल चल रहा है, इन सारी बातों का सिल्वर सिल्वर के ऊपर इफेक्ट होने वाला है, इसका आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। अगर मंथली, वीकली और डेली टाइम फ्रेम में कौन से लेवल हैं निकल के आते हैं वो देखते हैं। मंथली टाइम फ्रेम में इम्पोर्टेड सपोर्ट जो है तिरपन हज़ार दो सौ का है, साथ ही अट्ठावन हज़ार सात सौ का भी सपोर्ट एक दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन सपोर्ट्स के नीचे ब्रेकआउट देता है और सस्टेन होता है तो बाज़ार में मंदी देखने को मिल सकती है। वीकली वीकली टाइम फ्रेम की अगर बात की जाए तो इम्पोर्टेड सपोर्ट जो है बावन हज़ार सात सौ और पचपन हज़ार आठ सौ और उनसठ हज़ार नौ सौ का दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन सपोर्ट्स के नीचे ब्रेकआउट देता है और सस्टेन होता है तो बाज़ार में मंदी देखने को मिल सकती है। और डेली टाइम फ्रेम में देखें तो इम्पोर्टेड सपोर्ट जो है उनसठ हज़ार आठ सौ पच्चीस का है और सत्तावन हज़ार चार सौ इकसठ का है, पचपन हज़ार एक सौ बीस का है। अगर प्राइस इन सपोर्ट्स के नीचे ब्रेकआउट देता है और सस्टेन होता है तो बाज़ार में मंदी देखने को मिल सकती है।
आइए देखते हैं मंथली और वीकली और डेली लेवल पे क्या रेजिस्टेंस निकल के आते हैं। मंथली की बात की जाए तो इम्पोर्टेड रेजिस्टेंस जो है तिरपन हज़ार सात सौ नब्बे का है, छियासठ हज़ार चार सौ पाँच का है। अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस के ऊपर ब्रेकआउट देता है, सस्टेन रहता है तो बाज़ार में तेज़ी देखने को मिल सकती है। वीकली टाइम फ्रेम में भी इम्पोर्टेड रेजिस्टेंस जो है तिरसठ हज़ार तीन सौ अस्सी का है, पैंसठ हज़ार जीरो तीस का है, सत्तर हज़ार नौ सौ चालीस का है। प्राइस इन रेजिस्टेंस के ऊपर ब्रेकआउट देता है, सस्टेन होता है तो बाज़ार में आप तेज़ी एक्सपेक्ट कर सकते हो। और डेली टाइम फ्रेम में इम्पोर्टेड जो रेजिस्टेंस है तिरसठ हज़ार एक सौ सत्तर और चौंसठ हज़ार छः सौ पंद्रह, पैंसठ हज़ार सात सौ। अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस के ऊपर ब्रेकआउट देता है तो आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशन में आप तेज़ी एक्सपेक्ट कर सकते हो। मंथली टाइम फ्रेम में ट्रेंड जो रहेगा पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। वीकली टाइम फ्रेम में भी ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। डेली में टाइम फ्रेम न्यूट्रल दिखाई दे रहा है, आप उसको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। तो हमें करना क्या चाहिए, जो बायर है उनके लिए जो बाइंग लेवल निकल के आ रहा है वो इकसठ हज़ार एक सौ सत्तर का है और जो टारगेट रहेगा तिरसठ हज़ार एक सौ सत्तर का और उसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा साठ हज़ार चार सौ का। जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेंगी अभी सेलिंग अवॉइड करें। ओवरऑल ट्रेंड जो रहेगा पॉजिटिव रहेगा। आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशन में आप तेज़ी एक्सपेक्ट कर सकते हो। ओवरऑल समरी देखें तो बाइंग करके ही चलना चाहिए। आने वाले दिनों में तिरसठ हज़ार एक सौ सत्तर और चौंसठ हज़ार छः सौ पंद्रह के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। अगर आप हमारे दिए गए कॉल के ऊपर ट्रेड करना चाहते हैं तो आपके लिए एक डिस्क्लेमर है। कोई भी ट्रेड करने से पहले आपको आपके ऑर्डर के साथ-साथ एक आपका अपना स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाना बहुत ही ज़रूरी है और आपके फाइनेंशियल एक्सपर्ट की राय ज़रूर लीजिए और आपका मनी मैनेजमेंट सही से रखिए और आपका रिस्क रिवार्ड रेशियो भी अच्छा रखिए ताकि ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान उठाना ना पड़े और अपनी ट्रेडिंग की जिम्मेदारी खुद ले। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। धन्यवाद फ्रेंड।